दोस्तों, मैं सुनील, आपने आकाशगंगा के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। जब आप आसमान पर नज़र मारते हैं तो किसी बड़े से पूछते हैं कि यह आसमान में इतने सारे तारे क्यों हैं और कहाँ होते हैं, तब आपके सामने आकाशगंगा का ज़िक्र ज़रूर हुआ होगा। आखिर आकाशगंगा क्या है और कैसे काम करता है? यह प्रश्न बहुत बार हमारे मन मस्तिष्क में आता है, तो आइए इसके बारे में जानते हैं। हम जिस ग्रह पर रहते हैं उसका नाम पृथ्वी है। पृथ्वी हमारे सौर मंडल के बाकी ग्रहों की तरह एक अहम हिस्सा है। लेकिन हमारा ये सौर मंडल कहाँ पर है, क्या आपको पता है? हमारा सौर मंडल आकाशगंगा का बस एक छोटा सा हिस्सा है। यूँ कहें को इतना छोटा हिस्सा की कल्पना से ही परे है। आकाशगंगा बहुत सारी गैसों, धूल और अरबों ग्रहों के सौर मंडल का संयुक्त रूप से बना एक आकार है। इसे आप दूसरे शब्दों में ऐसे समझ सकते हैं कि बहुत सारे ग्रह मिलकर एक सौर मंडल का निर्माण करते हैं और ऐसे करोड़ों अरबों से भी ज़्यादा सौर मंडल मिलकर बनाते हैं एक आकाशगंगा। आखिर क्या है आकाशगंगा? एक आकाशगंगा एक विशालकाय रूप है जिसमें सौर मंडल के साथ साथ धूल के कणों, बहुत सारी गैसों का भी संयोजन रहता है। आकाशगंगा गुरुत्वाकर्षण बल से पूर्णतया जुड़ा रहता है। हमारी आकाशगंगा मिल्की वे Galaxy के बिल्कुल बीचों बीच में एक बहुत ही भारी ब्लैक होल भी है। इस तरह के ब्लैक होल को सुपरमैसिव ब्लैक कहा जाता है। इस ब्लैक होल का द्रव्यमान 40 लाख सूर्यों के बराबर है। जब कभी रात में अगर आप खुले आकाश को देखें तो आपको बहुत सारे तारों को देखने का मौका मिलता है, जिसमें हमारे आँखों के सामने आकाशगंगा में उपस्थित अन्य तारे भी हम देख सकते हैं। कभी कभी यह बहुत काला या अंधेरा जैसे भी हो जाता है। जब हमें कुछ तारे ही देख पाते हैं तब वह धूलों का जमावड़ा हमारे नजर को धुंधला कर देता है, जिसे हम हालाँकि स्पष्ट रूप से नहीं देख सकते। जिस तरह से करोड़ों अरबों ग्रहों से बने आकाशगंगा में हम सभी रहते हैं, ऐसी ही बहुत सारी आकाशगंगाएँ मौजूद है। ये उतनी ही जितना शायद हम कभी गिन भी न पाए। एक बहुत ही खास दूरबीन है जिसका नाम है हबल स्पेस टेलीस्कोप। इसकी मदद से वैज्ञानिकों ने एक बार के प्रयास से कुल 12 दिन में 10,000 आकाशगंगा की खोज की थी। इन आकाशगंगाओं में कुछ छोटे, कुछ बड़े, विभिन्न आकार और रंगों के आकाशगंगाओं को देखा गया। कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि इस ब्रह्मांड में ऐसी अरबों खरबों से ज्यादा आकाशगंगाएँ हो सकती हैं, जिन्हें शायद कभी गिना भी नहीं जा सकता है। आकाशगंगा का आकार कैसा होता है? कुछ आकाशगंगाओं का आकार कुंडली के आकार का होता है, जैसे हम जिस आकाशगंगा में रहते हैं उसका भी आकार कुंडली के आकार का है। दूसरे अंडाकार या दीर्घ वृत्ताकार के आकार में होते हैं और कुछ अन्य अटपे आकार में भी होते हैं जो संयोजित नहीं होते। शायद उन आकाश गंगा के कार्य प्रणाली ही उन्हें ऐसे बनाता हो। अनियमित और नियमित आकार वाले ऐसे आकाश गंगा को विशेष दूरबीन से देखने पर इसमें से हमें भरपूर रोशनी निकलती दिखाई देती है। यह प्रकाश उस आकाश गंगा का नहीं बल्कि उस आकाश गंगा में उपस्थित तारों का होता है। कभी-कभी अलग-अलग आकाशगंगा एक दूसरे के बहुत पास भी आ जाते हैं और कभी-कभी इनमें टकराव भी हो जाता है।
जिससे उस आकाशगंगा के गुरुत्वाकर्षण पर बल पड़ता है और उस आकाशगंगा में मौजूद सभी ग्रहों का विनाश हो जाता है। आकाशगंगा के टूटते ही उसमें मौजूद गैस, ग्रह सब अलग अलग होकर नष्ट हो जाते हैं।